हेलो दोस्तों, पिछले चैप्टर में हमने आपको बताया कि लिमिट ओडर और मार्केट ओडर किस तरह से काम करते हैं। आज के वीडियो में हम आपको जिन फीचर के बारे में बताने वाले हैं, वो यह हैं इंस्टेंट एक्जिट पार्शिल एक्जिट और पार्शिल कैंसल। exit करते समय सबसे tough decision रहता है exit price set करना क्योंकि आपका selected price अगर market price से ज्यादा है तो आपको exit नहीं मिलता लेकिन कुछ instances में आप तुरंत exit चाहते हो चाहे profit कुछ कम ही क्यों नहीं हो या कुछ मौकों पर आप थोड़ा बहुत loss भी bear कर लेंगे लेकिन अगर आपको exit तुरंत मिल जाए ऐसे में normal exit से ज्यादा impactful feature है instant exit instant exit आपको एक predefined price range में exit करने की सुविधा प्रदान करता है और अगर उस price range में buyers available हैं तो आपको तुरंत exit मिल भी जाता है हाँ यहाँ एक बात ध्यान रखने लायक है कि instant exit का मतलब sure shot exit नहीं होता है बलकि इसका मतलब सिर्फ यह है कि इससे आपकी exit की probabilities काफी बढ़ जाती है instant exit is best used in fast moving markets जहाँ prices rapidly change हो जाते हैं अब बात करते हैं partial exit की अगर आपको अपने किसी placed order की सभी quantities exit नहीं करनी है लेकिन आप उस order की कुछ quantities exit करना चाहते हैं तो आपके काम आता है partial exit आप partial exit को use करके अपने order में से desired number of quantities exit कर सकते हैं आए इस feature का एक use case समझ लेते हैं माल लीजिए आपकी 100 quantities matched हैं 7 रुपय के price पर और आप उसमें से 50 quantity exit कर लेना चाहते हैं 9 रुपय के price पर लेकिन आप 50 quantity hold करके रखना चाहते हैं ताकि आपका profit increase हो जाए ऐसे में आप partial exit को use करके 100 में से 50 quantity exit कर सकते हैं और 50 quantity hold कर सकते हैं चलिए अब अंत में बात कर लेते हैं partial cancel के उपर partial cancel आपको अपने order में से desired unmatched quantities cancel करने का option देता है ये feature उस समय बहुत useful होता है जब आप अपना investment किसी event पर कम करना चाहते हो लेकिन आप अपना order cancel नहीं करना चाहते और दुबारा से order place नहीं करना चाहते ताकि आपका order matching queue में पीछे ना चला जाए इससे आपका investment भी कम हो जाएगा और matching queue में आपकी original position भी बरकरार रहे तो आपने देखा कि instant exit, partial exit और partial cancel कैसे काम करते हैं आपको ये वीडियो कैसा लगा आप comment section में जरूर लिखिए अगले वीडियो में मिलते हैं धन्यवाद